Investments in the securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
Face2Face के एक और वीडियो में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं वेलकम कर रहा हूं आपको एक नए अंदाज में face2face को। लास्ट वीक मैंने face2face live नहीं किया था बिकॉज आपको तो पता है मैं ट्रैवल कर रहा था और uh, मुझे लगा कि कुछ नया करना चाहिए, कुछ यूनिक करना चाहिए, कुछ मज़ेदार करना चाहिए। तो इस बार से face2face में आपको कुछ नयापन नज़र आएगा। बैकग्राउंड देखिए, थोड़ा चेंज नज़र आ रहा है, पीछे में face2face आपको नज़र आ रहा होगा। उसके अलावा फिलोसॉफिकली मैंने face2face में एक चेंज किया है। अब मैं सिर्फ नहीं सीखूंगा एक्सपर्ट से, अब यहाँ पर और भी लोग आएंगे जो सीखेंगे और बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, बहुत सारी बातें होंगी और एक्सपर्ट से हम और बहुत कुछ निकालने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस बार के face2face में हमारे पास कुछ लोग थे जिनको हमने इनवाइट किया, बट अगर आप भी face2face में आना चाहते हैं और पार्टिसिपेंट बनना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे एक फॉर्म दे दूंगा। आप कैलकाटा में अगर हैं और अगर कैलकाटा आ सकते हैं तो आइए और हमारे फ्यूचर face2face के रिकॉर्डिंग्स का पार्ट बनिए। सो दोस्तों आज के जो मेरे गेस्ट हैं इनका मार्केट में बहुत रिच एक्सपीरियंस है। छुपे रुस्तम है, छुपे छुपे बहुत काम किया मार्केट में इन लोगों ने। इन्होंने टेक्निकल एनालिसिस भी किया है, फंडामेंटल भी किया है, Trading किया है, हर तरह का Trading किया है। दिल्ली में भी थे, कैलकाटा में भी थे, अभी algo trading कर रहे हैं और इनको एक्चुअल में पता है कि मार्केट में पैसा कब नहीं बनता है। तो आज हम लोग जो चर्चा करने वाले हैं बहुत ही यूनिक है चर्चा कि अभी के मार्केट सिनेरियो में जहाँ पर ऑप्शन सेलिंग के नाम पे बहुत कुछ बेचा जा रहा है, क्यों ऑप्शन सेलिंग चेंज हो गया है, क्यों उसमें शायद अब वैसा पैसा नहीं बनेगा जैसे पहले बनता था, और आने वाले दिनों में अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हैं तो किस तरह से पैसा बनेगा। तो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो इसको लास्ट तक देखना है क्योंकि आज सिर्फ मैं क्वेश्चन नहीं पूछूंगा, और भी स्टूडेंट्स हैं जो आएंगे क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोग जानेंगे इनके बारे में। Let's welcome Vibhore. Hello, कैसे हैं?
Hi, all good, how are you?
Very good. थोड़ा तो मैंने आपका इंट्रोडक्शन दे दिया, but we love to know more about you because आपसे और सीखना है तो आपके बारे में जानना ज़रूरी है। तो tell us about your journey.
तो अ, ये जर्नी स्टार्ट हुई थी 2009 में।
हम्म
फॉर्चुनेटली कलकत्ता से ही ये जर्नी स्टार्ट हुई थी when I was employed with one of the broker.
हम्म हम्म
और अ, मुझे वहाँ पे algo trading as a pilot project start करने का अवसर मिला था।
हम्म
2008-2009 का वो दौर था जब algo trading इंडिया में ही इंट्रोड्यूस हुई थी।
हम्म
एक या दो वेंडर थे जो इस तरह की सर्विस देते थे।
हम्म।
और जब एल्गो उस समय स्टार्ट हुई थी तो प्योर आर्बिट्राज, जिसको वेनिला आर्बिट्राज भी कहा जाता है, उससे हमने ये जर्नी स्टार्ट करी थी।
हम्म हम्म।
और उसके बाद ये जर्नी पिछले चौदह साल से चल रही है। I am able to survive in this market in last fourteen years, trying to learn new things, new trading strategies, new concepts, क्योंकि मार्केट एक ऐसी चीज़ है जो कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है।
हम्म। हम्म हम्म।
कोई भी एक पैटर्न, कोई भी एक strategy over the period of time survive नहीं कर पाती है। जो एक चीज़ सर्वाइव करी है और जो आपके माध्यम से कहना बहुत ज़रूरी है वो ये कि लर्निंग मार्केट में हमेशा सर्वाइव करती है।
हम्म।
कॉन्टीन्यूसली लर्न करते रहिए, मार्केट का बिहेवियर, मार्केट की डायनामिक्स, मार्केट का रिजीम चेंज होता रहेगा।
हम्म हम्म।
आपको ये पता होना चाहिए कब कौन से मार्केट में क्या चीज़ अप्लाई होनी चाहिए। अगर वो है तो आप लॉन्ग टर्म में मार्केट में प्रॉफिटेबल भी रहेंगे और सर्वाइव भी करेंगे।
हम्म।
तो आप लर्नर vivek bajaj हैं, मैं स्टूडेंट vibhore gupta हूँ और just wanted to remain the student of this stock market at least for this part of my life.
<laughs> सही है। We we all should aspire to remain the student of almighty market. But Vibhore, अभी आप इंडिपेंडेंट हैं, खुद का ही trading करते हैं।
हाँ, अभी मैं independent algo trading.
मतलब इतने साल का जर्नी में अब आप इतने कैपेबल बन गए हैं कि आपको लगता है अपना पैसा मैनेज करो और उसमें पैसे बनाओ, that is good enough, right?
Uh, I don't know capable is the right word or not, but yes, uh, I feel like independently now I am in a position to survive myself in the market. Uh, fortunately, uh, market has given me lots and lots of lesson in last 14 years जो मैंने सीखा है और मार्केट की रिजीम बहुत सारी देखी है, अप ट्रेंडिंग मार्केट देखा है, डाउन ट्रेंडिंग मार्केट देखा है, साइडवेज मार्केट देखा है एंड Options के ऊपर बहुत ज़्यादा Trading करी है।
Hmm hmm हम्म
And option is such a wonderful product and I think in derivative it is the only product which can give money in all sort of markets and उसमें n number of permutation combination strategies के बन सकते हैं।
hmm hmm hmm
समंदर है स्ट्रेटजीज का, जब Options पे ट्रेड करते हैं उस समंदर में से कुछ मोती चुनने होते हैं जो करंट मार्केट सिनेरियो के हिसाब से प्रॉफिटेबल होते हैं।
हम्म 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 हम्म।
वही काम करने की एल्गो के थ्रू हम कोशिश करते हैं।
सही बात है। मैं एक बात बोलूँ, समंदर है वो। हाँ, मैं ना अ, मैं डिस्ट्रिक्ट चैंपियन हूँ स्विमिंग में, ठीक है? तो मुझे लगा मैं तो स्विमिंग हूँ, कर सकता हूँ कहीं भी। तो मुझे एक समंदर में डाल दिया किसी ने, और जब मैं समंदर में कूदा तब मेरी हालत ख़राब हो गई, because समंदर का जो उतार चढ़ाव है, जो जोर है, एक नॉर्मल खड़े पानी में स्विमिंग करना तो बहुत आसान है, और समंदर में ये कांस्टेंट चलता रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो पॉइंट यही है कि ऑप्शन एक समंदर है, आपको दिखेगा इतना विशाल है, लेकिन उसमें उतना कॉम्प्लेक्सिटी है, तो उसको बिना सीखे समझे उतरना मतलब कि डूबना, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल। ऑप्शन को सीखना, ऑप्शन को समझना, ऑप्शन जितना ल्यूक्रेटिव है उतना ही उसके अंदर रिस्क भी है।
हम्म हम्म
तो रिस्क को समझते हुए, यानी समुंदर के उतार चढ़ाव को समझते हुए फिर उसमें आप स्विमिंग करेंगे तो वो आसान रहेगा। Practice is something which is very important while trading.
hmm
आप छोटे से स्टार्ट करिए, आप प्रैक्टिस करिए और उसको ग्रेजुअली ग्रो करिए।
हम्म।
एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि कई लोग सोचते हैं स्टॉक मार्केट में आप जंप इन करो, पैसा बनाओ और ओवरनाइट या शॉर्ट टाइम पीरियड में पैसा बन जाएगा।
हम्म हम्म।
चौदह साल में मैं कह सकता हूँ मार्केट में कभी भी पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी ख़त्म नहीं हुई है और आने वाले कई हज़ार सालों में भी ख़त्म नहीं होंगी।
हम्म। हम्म।
तो ये बाज़ार है, स्टॉक मार्केट है, यहाँ पे सिस्टमेटिकली कंसिस्टेंट पैसा बनता है। पैसा बनाने के लिए आपका प्रैक्टिस करना, आपका चीज़ों को समझना, सीखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
रिस्क को समझ के चलिए, अगर आप रिस्क में आप सर्वाइव कर गए तो आप लॉन्ग टर्म मार्केट में सर्वाइव कर जाएंगे। As a strategist algo trader हमारा काम ये होता है रिस्क को मिटिगेट करें, profit is a by product.
सही बात है।
तो जहाँ तक रिस्क को मिनिमाइज कर सकते हैं वहाँ करने की कोशिश करते हैं। We never focus on profit, क्योंकि पता है अगर रिस्क को हमने मैनेज कर लिया तो प्रॉफिट तो आ ही जाएगा।
ये सब गोल्डन वर्ड्स है दोस्तों। और अम, विभोर अ, कितना एक्सपीरियंस है, चौदह साल का एक्सपीरियंस। वैसे राम जी चौदह साल के लिए वनवास गए थे, उसके बाद रेडी हो गए थे वो भी, तो विभोर भी रेडी है अब अपनी journey as a trader full time कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कर रहे हैं। विभोर, हमने एक फॉर्मेट इस face2face में चेंज किया, मैंने आपको बताया था हम इस face2face से कुछ चेंजेस करने वाले हैं।
जी।
एक तो है कि ये जो वीडियो हमने इंट्रोडक्शन का किया, ये हम थर्सडे रिलीज़ कर रहे हैं दोस्तों, आज हमने रिलीज़ कर दिया ताकि आप विभोर के बारे में जान जाएं। और कल फ्राइडे को स्ट्रैटेजी डिस्कशन होने वाला है विभोर से। तो अ, आज के लिए हमारा इंट्रोडक्शन था आप, आपका, तो बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। अब हम चाहते हैं कि आप हमको next section which is strategy section, क्योंकि आप algo trading करते हैं एंड एल्गो वर्ड वैसे काफ़ी होम होमली हो गया, मतलब घर घर पहुंच गया, बट मुझे लगता है कि अभी जो एल्गो जिस तरह से किया जा रहा है, it is not actually the algo which is used by professionals like you पैसा बनाने के लिए। तो बहुत डिटेल डिस्कशन होने वाला है एल्गो पे कल दोस्तों, कल वीडियो रिलीज़ होगा। मैं भी सीखूंगा विभोर से, और भी गेस्ट आने वाले हैं वो लोग भी सीखेंगे, तो मज़ा आएगा। तो कल आप इसी टाइम पे फ्राइडे पाँच बजे, आपको पता है ना ये मेरा टाइम ब्लॉक किया हुआ आपके कैलेंडर में, फ्राइडे पाँच बजे हम लोग यहीं हैं और आपको विभोर सिखाएंगे कैसे algo trading करते हैं, ऑप्शन सेलिंग कैसे करते हैं और कैसे आप यहाँ पर सिक्योर अपना लाइफ को जी सकते हैं। मिलते हैं कल।
श्योर सर, पहली बात तो आपका जो ब्रेड एंड बटर है वो सफ़र नहीं करना चाहिए।
हम्म।
Deploy only the surplus capital that you have, ठीक है। सेकेंडली, वो जो सरप्लस कैपिटल है that is also your hard earned money, ठीक है। Money has got its own value, तो उसके आपको एक मनी मैनेजमेंट के रूल्स होने चाहिए कि आप कितने पैसे का रिस्क ले सकते हो, करेक्ट। आपने सौ रुपये बाजार के अंदर लगाए, मैं अगर हूँ, मैं अपने कैपिटल पे बीस परसेंट से ज़्यादा का रिस्क नहीं लूँगा ऑप्शन बाइंग में।
करेक्ट। तो अगर मैंने सौ रुपये बाजार में लगाए हैं तो मेरे को ट्रेड करने से पहले मुझे ये पता है कि एक तो मनी मैनेजमेंट का रूल ये है कि अस्सी रुपये जैसी रह जाएंगे वो मेरा स्टॉप लॉस है। That is part number one. Part number two, अगर मेरे पास सौ रुपये हैं तो क्या इस ट्रेड में मुझे पूरे के पूरे सौ रुपये डिप्लॉय करने हैं? इतनी प्रोबेबिलिटी है इस ट्रेड के अंदर कि मैं पूरा कैपिटल डिप्लॉय कर दूं? क्या हर ट्रेड में विनिंग प्रोबेबिलिटी सेम होती है? नहीं होती है। तो हर ट्रेड में पूरा कैपिटल क्यों डिप्लॉय करा जाए? करेक्ट। तो we need to have methods to define और calculate the probability of winning of a trade. उसके अकॉर्डिंगली मुझे सौ में से चालीस रुपये लगाने हैं, साठ रुपये लगाने हैं, अस्सी रुपये लगाने हैं, सौ के सौ रुपये लगाने हैं, वो डिपेंड करता है। टू, उसके बाद जो भी मैं सेटअप रन कर रहा हूँ जिसके मैंने प्री डिफाइंड रूल्स बना रखे हैं, उस रूल्स की ओवरऑल विनिंग प्रोबेबिलिटी क्या है? अगर उस सेट ऑफ रूल्स से मैंने पिछले दस ट्रेड किए हैं तो दस में से कितने ट्रेड मेरे को प्रॉफिट में देके गए हैं? That is a validation on the set of rules through which I am doing option buying. ठीक है, तो पहली चीज हो गई ओवरऑल मेरे सेट ऑफ रूल्स की प्रोबेबिलिटी। दूसरा, ट्रेड करने से पहले मनी मैनेजमेंट के रूल। तीसरा, इस पर्टिकुलर ट्रेड को ट्रेड करने की प्रोबेबिलिटी और उसके अकॉर्डिंग उस पर फंड डिप्लॉयमेंट कि मुझे कितना पैसा लगाना है। हर ट्रेड पे सौ रुपये लगाने ज़रूरी नहीं है, करेक्ट। अगर आप बीस बीस रुपए के ट्रेड करोगे और तीन ट्रेड आपके सक्सेसफुल हो गए तो आपका कॉन्फिडेंस जो है ना वो अगले ट्रेड में सौ रुपये लगाने का बनेगा, करेक्ट। लेकिन कॉन्फिडेंस में और इमोशंस में कभी-कभी Trading में ना बहुत कम फर्क रह जाता है। तीन ट्रेड सक्सेसफुल होने के बाद ना यूजुअली trader का कॉन्फिडेंस जो है ना वो सातवें आसमान में पहुंच जाता है कि अब मेरे से ज़्यादा सही तो बाजार में कोई हो ही नहीं सकता, तो मैं तो पैसे बना ही लूँगा, ठीक है। वहाँ पे क्या है, आपको जो आपका सेटअप, आपने जो डेटा पॉइंट बना रखे हैं, जो भी रूल्स बना रखे हैं, आपको उस पर स्टिक रहना है, करेक्ट। एंड लास्ट थिंग जो मनी मैनेजमेंट मैंने बताया, कितनी भी प्रोबेबिलिटी आपकी ट्रेड की अच्छी हो, यू नीड टू डिफाइन कि इससे ज़्यादा रिस्क मुझे ट्रेड के अंदर नहीं लेना है। जैसी वो हो एग्जिट आउट।